फ्रेंड, कैसे हैं आप सब? आशा करते अच्छे होंगे। तो आज बना लेते हैं सुपर टेस्टी, सुपर डुपर लाजवाब स्वादिष्ट नाश्ता। तो चलिए चलते हैं किचन में। फ्रेंड, राधे राधे, कैसे हैं आप सब? आशा करते अच्छे होंगे। तो आपका स्वागत है फिर से एक नए वीडियो में। तो चलिए चलते हैं recipe की तरफ। और यहाँ पे हम बना लेते हैं बहुत ही टेस्टी और स्वादिष्ट सूजी से बहुत ही अच्छा एक सुपर टेस्टी नाश्ता। तो हमने यहाँ पे ले ली है सूजी फ्रेंड, और हम चलते हैं किचन में गैस की तरफ और बना लेते हैं सूजी से बहुत ही मस्त नाश्ता। चाहे आप मोटे साइज की सूजी ले लें यानी कि रवा, या फिर आप बारीक वाला ले लें, दोनों में से कोई भी रवा ले सकते हैं। उससे हम बनाएंगे सुपर टेस्टी उपमा की recipe. आपने पहले भी खाई होगी, पर एक बार हमारी तरीके से बना के देखें, अंगुलियां चाटते रह जाएंगे, इतना टेस्टी बनाऊंगी। तो हमने यहाँ पे डाल दिया तीन से चार चम्मच ऑयल। आप चाहे तो घी भी डाल सकते हो और ही टेस्टी लगेगा। तो हमने यहाँ पे ऑयल डाला, आप चाहे तो रिफाइंड ऑयल भी ले सकते हैं। फ्रेंड, रिफाइंड ऑयल सेहत के लिए उतना अच्छा नहीं होता, इसलिए मूंगफली ऑयल या कोकोनट ऑयल या मस्टर्ड ऑयल और देसी घी, ये ऑयल आप खाएंगे तो सेहत के लिए ज़्यादा अच्छा है। ऑलिव ऑयल और रिफाइंड ऑयल उतना अच्छा नहीं होता, इसलिए जितना चाहे तो अवॉइड करें और फिर आपकी मर्जी है, आप जो भी खाना पसंद करते हैं। तो हमने यहाँ पे ऑयल डाल दिया तीन से चार चम्मच और बस हम सूजी को फ्राई कर लेंगे। तो हल्की मीडियम गैस पर हमें सूजी को भूनना है, ज़्यादा हाई फ्लेम पर नहीं भूनना है, नहीं तो सूजी हमारी जल जाएगी और उसमें टेस्ट उतना अच्छा नहीं आएगा। फ्रेंड, हम बहुत ही टेस्टी ये सूजी का नाश्ता बनाने जा रहे हैं। जब बन के तैयार होगा तो आप खाते खाते उंगलियां चाटते जाएंगे और पेट तो भर जाएगा पर मन बिल्कुल भी नहीं भरेगा, इतना टेस्टी नाश्ता बन के तैयार होगा। गैस को ऑफ कर देंगे और कढ़ाई को उतार के सूजी हम बाहर निकाल लेंगे। अब इसी पैन में हम ले रहे हैं और चार चम्मच ऑयल, मतलब उतना कि हमारा इसमें प्याज और मूंगफली फ्राई हो जाए। अब हम इसमें डाल देंगे एक कटोरी मूंगफली, छोटे साइज की है। यहाँ पे हम डालेंगे चना की दाल और इनको हम थोड़ा रोस्ट कर लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे कड़ी पत्ता और यहाँ पे डाल देंगे मस्टर्ड यानी कि सरसों। मिक्स करेंगे। इसके बाद हम इसमें डाल देंगे बड़े साइज में कटा हुआ प्याज और प्याज को हल्का सुनहरा होने तक सभी के साथ भून लेंगे। गैस को स्लो रखना है, हाई फ्लेम पे नहीं रखना है।
फ्रेंड, ये नाश्ता बहुत ही टेस्टी बन के तैयार होगा। अगर आपको ये नाश्ता की recipe अच्छी लगे तो हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब भी कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हमारी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो फ्रेंड, यहाँ पे हम डालेंगे तीन से चार हरी मिर्ची। मिर्ची हमने पहले इसलिए नहीं डाला था कि मिर्ची जल जाएगा। जब तक हम चना दाल और मूंगफली को फ्राई करेंगे तो मिर्ची जल जाएगा और वो अच्छा नहीं लगेगा खाने में, इसलिए हमने बाद में डाला है। और फ्रेंड, यहाँ पे हमने लाल मिर्ची अवॉइड की हुई है, हमने नहीं डाली है। अगर आप बहुत ज़्यादा तीखा पसंद करते हैं तो आप लाल मिर्ची डाल सकते हैं। बच्चों को ज़्यादा पसंद नहीं है हमारे बच्चों को, इसीलिए हमने यहाँ पे लाल मिर्ची अवॉइड की है। फ्रेंड, वीडियो थोड़ा सा लॉन्ग हो सकता है, छः सात मिनट का ही वीडियो है, ज़्यादा बड़ा नहीं है, बट आपको ये बहुत ही अच्छे से बनाने के लिए सिखाऊंगी मैं। तो फ्रेंड, वीडियो में बने रहें, लास्ट तक देखते रहें, वीडियो को फुल वॉच ज़रूर करें। और आपको अगर थोड़ी भी recipe हमारी अच्छी लगती हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके जाएं। यहाँ पे हम डालेंगे थोड़ा सा हल्दी, मतलब हल्दी छोटा हाफ टी स्पून डालना है, हमने बहुत कम डाला है क्योंकि इसका कलर बहुत ज़्यादा डार्क नहीं चाहिए। यहाँ पे हमने डाल दिया नमक स्वाद अनुसार और हम डाल देंगे इसमें एक मग भर के पानी। फ्रेंड, हम ये दो लोगों के लिए upma recipe बना रहे हैं, तो आप जितना ज़्यादा बनाएंगे उतना ज़्यादा पानी डालना पड़ेगा। तो हम यहाँ आधा कटोरी सूजी लिया है हमने और ढक के रख दिया था पाँच मिनट के लिए, जिससे कि पानी में अच्छा उबाल आ गया है। उसके बाद हम इसमें भुनी हुई सूजी डाल देंगे और अच्छे से मिक्स करते जाएंगे फटाफट से, नहीं तो इसमें लम्स पड़ जाएगा। तो एकदम लम्स नहीं पड़ना है, इसलिए अच्छे से मिक्स करते जाना है। और इस टाइम पे आप गैस को मीडियम कर लें, हाई फ्लेम पे ना रखें। सूजी बहुत जल्दी गाढ़ी हो जाती है और बहुत जल्दी पक जाती है, तो हमें ये उपमा बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं चाहिए, पर इतना पानी ज़रूर डालना है जिससे कि हमारी सूजी अच्छे से फूल जाए और अच्छे से पक जाए। तो बस भुनी हुई सूजी थी और फटाफट से बन के तैयार हो चुका है। फ्रेंड, आप चाहे तो पानी को गर्म करके भी डाल सकते हैं तो और ज़्यादा पक जाएगी जल्दी से। लेकिन क्या है कि पानी ज़्यादा रखना है, अगर आपको गर्म पानी में बनानी है तो पानी थोड़ा ज़्यादा रखना है, जिससे कि सूजी पकने के लिए थोड़ा पानी चाहिए और गर्म पानी में तो फटाफट पक जाएगी। गैस को ऑफ हमने कर दिया है। यहाँ पर सूजी बनके हमारी तैयार हो चुकी है upma recipe. अब हम एक बाउल में रख लेते हैं। यहाँ पे आपको दिखा रही हूँ मैं, बहुत ही टेस्टी उपमा बनके तैयार हुआ है फ्रेंड, एकदम होटल जैसा। सच में मैंने आज ये उपमा बनाया तो हमारे बच्चों ने तो इतनी तारीफ़ की, बोले कि ऐसा तो मैंने कभी नहीं खाया मम्मी, इतना अच्छा आज आपने बनाया है।
बहुत पसंद आया बच्चों को। तो मुझे उम्मीद है कि फ्रेंड आप सबको भी ये मेरा उपमा की recipe ज़रूर पसंद आई होगी। यहाँ पे हमने डाल दी है आलू भुजिया, नमकीन इससे तो और भी टेस्टी लगता है ये उपमा। अब हम डालेंगे ऊपर से गार्निश के लिए हरा धनिया और इसका हरा धनिया डालने के बाद स्वाद दुगना हो जाता है। फ्रेंड देखने में तो इतना अच्छा लग रहा है तो सोचो खाने में कितना अच्छा लग रहा होगा। बनाते बनाते मुंह में पानी आ जाएगा, इतना टेस्टी बनके तैयार हुआ है। तो फ्रेंड ये लीजिए हमारा upma recipe बनके तैयार हो चुका है, होटल स्टाइल उपमा। तो आप भी बनाओ और खाओ पियो और एंजॉय करो। हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, राधे राधे। अपना ध्यान रखना, वीडियो को लाइक सब्सक्राइब जरूर करके जाना, ठीक है। और शेयर भी कर देना, कमेंट भी करना, जिससे कि मुझे पता चले कि हाँ आपने मेरा वीडियो देखा है फ्रेंड। और नोटिफिकेशन ऑन ज़रूर कर लेना,
जिससे कि आपको हमारा हर वीडियो आने से पहले आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। और हमारे चैनल को आप लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ऐसी नई नई वेजिटेरियन recipe देखने के लिए। Thank you, bye bye. अपना
ध्यान रखें, राधे राधे। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।